कि भगवन ना मुखुन लीलाद का संकीर्टन यही रहस्य रखता है कि हम उसमें भगवान का अध्याहार करें राधा कृष्ण उसमें व्याप्त है ऐसी भावना द्रण करें और जब यह भावना द्रण होती जाएगी तो भगवन नाम का माधुर्ज्य हमको अनुभों में आएगा तब साथ भाव का उत्रेख होगा उनके नाम के सुनने से उनके नाम के लेने से उनके नाम के पढ़ने से फिर हम कि सवस्था पर भी पहुंच जाएगे जहां पर भगमाल शंकर खड़े होकर कहें अगर कोई रा कहता है पार्बती तो मैं दिभोर हो जाता हूं कि अब ये मा कहने वाला है